हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sir ji YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए विज्ञान विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक अपील करता हूं कि वीडियो को दोस्तों आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मैं नहीं कहूँगा, अगर पसंद आए चैनल तभी सब्सक्राइब करिएगा, लेकिन वीडियो को आप लोग एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इतना आप लोगों से रिक्वेस्ट है। अब देखिए दोस्तों, सर्वप्रथम ऊपर आप पाठ योजना संख्या लिख देंगे, फिर उसके नीचे विद्यालय का नाम लिखेंगे, जिस विद्यालय में आप शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे उस विद्यालय का नाम लिख देंगे। फिर उसके नीचे आप छह कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, उप विषय, चक्र, अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित करेंगे जिस तिथि में शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे, जिस विषय का शिक्षण कार्य कर रहे हैं विषय के नीचे। दोस्तों, आज का हमारा विषय है विज्ञान। अब विज्ञान विषय के अंतर्गत उप विषय है भौतिक विज्ञान। चक्र हमारा छठवां है, अवधि 35 मिनट। आज का हमारा प्रकरण है कोटिमान। फिर उसके नीचे सामान्य उद्देश्य रहेगा। सामान्य उद्देश्य में नंबर एक, बच्चों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। नंबर तीन, बच्चों में तार्किक क्षमता का विकास करना। नंबर चार, बच्चों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के महत्व को बताना। नंबर पांच, बच्चों में जिज्ञासा का भाव उत्पन्न करना। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां आपको सभी विषयों के लेसन प्लान देखने को मिल जाएंगे, आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। दोस्तों, इसके बाद विशिष्ट उद्देश्य लिखा जाएगा। विशिष्ट उद्देश्य में नंबर एक, बच्चे कोटिमान के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे किसी संख्या को दस की घात के रूप में लिखना सीख जाएंगे। नंबर तीन, बच्चे कोटिमान पर आधारित प्रश्नों को हल कर सकेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि और स्पष्टीकरण विधि। फिर सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में सौरमंडल का चित्र तथा अन्य कक्षा उपयोगी उपकरण। फिर उसके नीचे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में बच्चे सौर परिवार तथा सूर्य के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद प्रस्तावना का नंबर आता है। प्रस्तावना में आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। पहला प्रश्न करेंगे किसी एक बच्चे को खड़ा करके कि सौर मंडल का मुखिया कौन है, छात्र बताएंगे सूर्य। अगला प्रश्न आप यहीं से करेंगे कि सूर्य के प्रकाश का वेग कितना होता है, छात्र बताएंगे तीन गुणे दस पे घाते आठ मीटर पर सेकेंड। इसके बाद दोस्तों तीसरा प्रश्न, किसी संख्या को दस की घात के रूप में क्यों लिखा जाता है, तो छात्र बताएंगे लिखने और पढ़ने में आसानी होती है। अगला प्रश्न अब यहीं से बनाएंगे कि यदि किसी संख्या के परिमाण को उसके निकटतम घात के रूप में लिखें तो प्राप्त मान क्या कहलाता है। छात्र मौन हो जाएंगे, ये हमारा समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। फिर हम उद्देश्य कथन, उद्देश्य कथन कहेंगे, बच्चों आज हम लोग कोटिमान नामक पाठ का विस्तृत अध्ययन करेंगे। फिर उसके बाद प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप दोस्तों चार कॉलम बनाएंगे, चार कॉलम बनाएंगे। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन और श्यामपट्ट कार्य। यहाँ देखिए पहला शिक्षण बिंदु है संख्या को 10 की घात के रूप में लिखना। अब प्रश्न करेंगे कि किसी बड़ी संख्या को लिखने व पढ़ने में सुविधाजनक कैसे बनाया जाता है। छात्र बताएंगे 10 की घात के रूप में लिखकर। अगला प्रश्न, संख्या को 10 की घात के रूप में कैसे लिखा जाता है। छात्र मौन हो जाएंगे। अब स्पष्टीकरण में आप बताएंगे कि किसी संख्या को 10 की घात के रूप में कैसे लिखा जाता है। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं Ajay sirji यूट्यूब चैनल को। दोस्तों अगर अभी अब तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। स्पष्टीकरण में आप बताएंगे कि किसी संख्या को 10 की घात के रूप में कैसे लिखा जाता है। तो ध्यान से समझिए, किसी संख्या को 10 की घात के रूप में लिखने के लिए दशमलव बिंदु को एक स्थान से दूसरे स्थान तक इस प्रकार ले जाते हैं कि दशमलव के बाईं ओर एक अंक अवश्य हो। तो यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों कि हमको क्या करना होता है, दशमलव को हम ले जाते हैं, उसके स्थान को परिवर्तित करते हैं इस प्रकार कि दशमलव के बाईं ओर एक अंक मौजूद हो। इसके लिए दशमलव को हम बाईं ओर भी ले जा सकते हैं और दाईं ओर भी ले जा सकते हैं, जैसा कि मांग होती है। तो आगे देखिए, यदि दशमलव दाएं से बाएं ले जाते हैं तो 10 की घात में उतनी संख्या धन के रूप में लिखते हैं जितने स्थान दशमलव को खिसकाते हैं। इसके विपरीत दशमलव को बाएं से दाएं ले जाने में 10 की घात में ऋणात्मक संख्या लिखी जाती है जितनी स्थान दशमलव को खिसकाते हैं। तो उदाहरण से आपके समझ में आ जाएगा। यहां देखिए ये 12,000 लिखा गया है। अब इसको हमको 10 के घात के रूप में लिखना है। तो हमने अभी आपको बताया है कि दशमलव को हम इस प्रकार लिखते हैं कि दशमलव के बाईं ओर एक अंक मौजूद हो। तो यहाँ देखिए दशमलव हमको 1 व 2 के बीच में लाना है। क्यों? क्योंकि जब 1 व 2 के बीच में दशमलव लगाएंगे दशमलव के बाईं ओर एक अंक हमारी मौजूद मिलेगी। तो पहले देखिए दशमलव है कहाँ, तो देखिए 12,000 में दशमलव सबसे देखिए अंतिम में है। यहाँ देख लीजिए दशमलव जब नहीं लिखा रहता है तो किसी पूर्णांक की जो अंतिम संख्या होती है उसके आगे दशमलव होता है। तो यहाँ 12,000 में सबसे अंतिम में दशमलव होगा, दशमलव यहाँ होगा। अब यहाँ से दशमलव हमको ले आना है 1 व 2 के बीच में। तो देखिए कितने स्थान हमको ले आना पड़ेगा, 1 2 3 4, चार स्थान हम लाएंगे तब 1 व 2 के बीच में दशमलव आएगा। तो इसी को लिख देंगे 1.2, एक दशमलव दो, अब आगे शून्य शून्य को छोड़ देंगे और गुणे दस पे घाते चार, क्योंकि चार स्थान दशमलव ले गए हैं, एक दो तीन चार, दशमलव यहाँ था और चार स्थान ले गए, एक दो तीन चार, दस पे घाते चार हो जाएगा। फिर यहाँ देख लीजिए जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच दो को भी हमको दस के घात के रूप में लिखना है। तो यहाँ देखिए दशमलव पाँच व दो के बीच में लगाएंगे, क्योंकि पाँच व दो के बीच में लगाएंगे तब एक अंक पाँच हमको मौजूद मिलेगी, क्योंकि ये शून्य शून्य का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो आपको दशमलव लाना है पाँच व दो के बीच में। कितने स्थान ले गए हैं, एक दो तीन चार, चार स्थान ले गए हैं, लेकिन किधर, बाईं ओर से दाहिनी ओर। जब बाईं ओर से दाहिनी ओर जाते हैं तो ऋणात्मक घात आती है, तो दस पे घात ऋण चार हो जाएगा। अब पहले प्रश्न में देख लीजिए, यहाँ देखिए दशमलव को हम दाहिनी ओर से कहाँ ले गए हैं, बाईं ओर ले गए हैं, तो हमारा प्लस घात हो जाएगी। अब आगे देखिए क्या है, कोटिमान। अगला शिक्षण बिंदु है कोटिमान। प्रश्न, कोटिमान की परिभाषा बताओ। छात्र मन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। यदि हम किसी राशि के परिमाण को उसके निकटतम दस की घात के रूप में लिखें तो दस की घात के रूप में प्राप्त इस मान को उस राशि का कोटिमान कहते हैं। अगला शिक्षण बिंदु कोटिमान ज्ञात करना। प्रश्न, कोटिमान कैसे ज्ञात किया जाता है? छात्र मन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। किसी संख्या के कोटिमान को ज्ञात करने के लिए सर्वप्रथम उस संख्या को दस की घात के रूप में इस प्रकार लिखते हैं कि दशमलव के बाईं ओर सिर्फ एक अंक हो। अब दस की घात के गुणांक की तुलना तीन दशमलव एक छह से करते हैं। यदि दस की घात का गुणांक तीन दशमलव एक छह से छोटा हो या बराबर हो, छोटा हो या बराबर हो तो दस की घात का वही मान कोटिमान हो जाता है। अर्थात दस के घात में कोई परिवर्तन नहीं होता। कब? जब तीन दशमलव एक छह से छोटा होगा या बराबर होगा। लेकिन यदि दस की घात का गुणांक तीन दशमलव एक छह से बड़ा हो तो दस की घात में एक जोड़ने पर कोटिमान प्राप्त हो जाता है। तो अगर दस के घात का गुणांक तीन दशमलव एक छह से बड़ा है तो जो दस की घात होगी उसमें आप प्लस वन ऐड कर देंगे, तो एक जोड़ देंगे। अब यहाँ उदाहरण समझ लीजिए, जैसे दिया है तीन दशमलव जीरो गुणे दस पे घाते पाँच का कोटिमान, तो यहाँ देखिए दस के घात का जो गुणांक क्या है तीन दशमलव जीरो है, इसकी तुलना हम करेंगे तीन दशमलव एक छह से। तो तीन दशमलव जीरो और तीन दशमलव एक छह में बड़ा कौन है? देखिए बड़ा है तीन दशमलव एक छह, तो यह तीन दशमलव जीरो तीन दशमलव एक छह से क्या है, छोटा है। जब छोटा रहेगा तो यही घात हमारी कोटिमान हो जाएगी, तो कोटिमान हो जाएगा दस पे घाते पाँच। अब अगला उदाहरण देख लीजिए, उदाहरण नंबर दो, सात दशमलव तीन गुणे दस पे घाते तेरह का कोटिमान। तो इस सात दशमलव तीन की तुलना करेंगे तीन दशमलव एक छह से। अब देखिए सात दशमलव तीन तीन दशमलव एक छह से बड़ा है, तो जब बड़ा रहेगा तो जो घात होगी उसमें प्लस वन ऐड कर लेंगे, तो धन एक जोड़ लेंगे, तो दस पे घाते तेरह घात थी और धन एक, तेरह एक चौदह, यही हमारा कोटिमान हो जाएगा। अब इसके बाद बोध प्रश्न, पहला प्रश्न है, जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन छः का कोटिमान कितना होगा? नंबर दो, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ दशमलव एक गुणे दस घात ऋण इकतीस किलोग्राम है, इसे कोटिमान में व्यक्त कीजिए। नंबर तीन, चार हज़ार दो सौ सत्तर का कोटिमान कितना होगा? फिर इसके बाद दोस्तों मूल्यांकन प्रश्न में नंबर एक, कोटिमान की परिभाषा बताइए। नंबर दो, यदि दो स्थानों की दूरी तीन दशमलव दो गुणे दस घाते दो मीटर हो तो इसका कोटिमान हो क्या होगा? नंबर तीन, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पाँच सौ नवासी नैनोमीटर है, मीटर में इसके परिमाण की कोटि क्या है? कोटिमान ज्ञात करना है इसको मीटर में बदल करके। फिर इसके बाद निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कापी में उतार रहे होंगे तब छात्र अध्यापक कक्षा में घूम घूम कर भी कापियों का निरीक्षण करेंगे। गृह कार्य, एक प्रोटॉन का द्रव्यमान एक दशमलव छह सात गुणे दस ऋण सत्ताईस किलोग्राम है, एक किलोग्राम में प्रोटॉनों की संख्या का कोटिमान क्या होगा? फिर नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर हस्ताक्षर छात्र अध्यापक। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त हो रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां आपको सभी विषयों के लेसन प्लान अधिक संख्या में मिल जाएंगे, आप जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर पसंद करते हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।